Hello traders, welcome to CPR trading YouTube channel. बहुत दिन के बाद आज मैं एनालिसिस का वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। आप लोग आज ध्यान से वीडियो थोड़ा देखना कि हमने आज कैसे 16 सेकेंड के अंदर 60-70 पॉइंट का प्रॉफिट किया, ठीक है। चलिए मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ। ये मेरा फ्री ग्रुप है, ठीक है, फ्री ग्रुप है जहाँ पे पेड मेंबर ने ही स्क्रीनशॉट डाला था, आप देख सकते हो। 16 सेकेंड ट्रेड लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। आप जैसे देखोगे यहाँ पे 16 सेकेंड ट्रेड लिखा हुआ है। अगर आप पॉइंट की बात करते हो तो इन्होंने पी पी बाई किया था 378 पे और एग्जिट कितने पे किया, 436 पे, ठीक है। वहीं मैं अगर पेड ग्रुप पे अपना चलकर दिखाऊं आपको तो आप देख सकते हो 378 पे मैंने बाई दिया था पुट के लिए और 445 का ये हाई लगाकर आया था मार्केट। और भी बहुत सारे हमने कॉल दिया, मैं धीरे धीरे करके बात करूंगा। चलिए अब मैं चार्ट के ऊपर चलता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे, सबसे पहले मैं Nifty का अगर बात करता हूँ कि Nifty आज क्या मूव किया, तो Nifty आज पूरे दिन दो चैनल के बीच में मूव किया, ठीक है। जब भी नीचे आ रहा तो मार्केट को सपोर्ट मिल रहा यहाँ पे, और जब भी ऊपर जा रहा तो मार्केट में एक रेसिस्टेंस फेस कर रहा इस पोजीशन पे, ठीक है। और लास्ट में मैं क्या बताया था, मैं लाइव भी था आज, आप वो भी वीडियो जाकर चेक कर सकते हो। लाइव में भी बहुत सारा ट्रेड दिया था। लाइव में मैं क्या बताया था कि जब ये रिटेस्ट करके फिर से जब ऊपर जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे एन पैटर्न बनेगा, तो इसके हाई पे आप लोग फिर से कॉल बाई कर सकते हो, टारगेट 200 मूविंग एवरेज रहेगा, ठीक है। आप लोग वीडियो चेक कर सकते हो, उसमें मैं बताया था। अब मैं bank Nifty के ऊपर चलता हूँ। bank Nifty में आपको यहाँ पे रेसिस्टेंस दिख रहा होगा लिखा हुआ, ठीक है। ये लेवल क्या था ये भी मैं बात करता हूँ, और मार्केट आज कैसे बिहेव किया। अगर आप बिहेवियर की बात करोगे तो अगर 9:15 का अगर कैंडल देखोगे तो वो क्या है, open equal to high. Red candle open equal to high जब भी होगा मतलब मार्केट क्या है, मार्केट वन साइड नेगेटिव होने वाला है, ठीक है। लेकिन क्या हुआ, फर्स्ट कैंडल बनने के बाद open equal to high candle के बनने के बाद भी मार्केट नीचे नहीं गया, ठीक है। अब मैं आपको कल का कैंडल दिखाता हूँ 9:15 का। यहाँ भी आपको कल 9:15 candle open equal to high दिख रहा है, ठीक है। ओपन इक्वल टू हाई का मतलब यही होता है कि कैंडल जहाँ से ओपन हुआ सेलर्स वहीं से मार्केट में एंटर किए हैं मार्केट को नीचे ले जाने के लिए, ठीक है। लेकिन बा-, उसके बावजूद मार्केट नीचे नहीं जा पा रहा, मतलब नीचे बायर्स बहुत ज़्यादा बैठे हुए हैं। उसके बाद मार्केट क्या करता है, CPR के ऊपर जाने की कोशिश करता है, लेकिन मूविंग एवरेज नीचे था इसलिए CPR नीचे आ गया, ठीक है। उसके बाद मार्केट ऊपर गया और फाइनली हाई पे क्लोज किया, ठीक है। जब मार्केट हाई पे क्लोज कर रहा है तो आपको ध्यान क्या देना है कि कहाँ कहाँ पे आपके बायर्स आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ देखिए डेलो पे पहले बायर्स आए हैं, फिर यही चैनल पे बायर्स आए हैं, फिर इधर बायर्स आए हैं, फिर इधर बायर्स आए, मतलब आपको बाई करने का चांस बहुत जगह मिला। उसके बाद जब मार्केट ये हाई ब्रेक किया तो ये फिर से रिटेस्ट करने के लिए यहाँ पे आता है, रिटेस्ट करके यहाँ पे कंसोलिडेट करता है इतना दूर, उसके बाद मोमेंटम आपको थोड़ा सा ऊपर की तरफ दिखता है, ठीक है। ये रहा आज के ऊपर। आज मैंने दो तीन ट्रेड दिया था, उसमें से एक ट्रेड शायद असल हिट हुआ था, या फिर मैं पहले निकलने बोल दिया था, मेरे को उतना याद नहीं है, आप देख सकते हो यहाँ पे। और बाकी मिलाकर 125-130 पॉइंट का हमने प्रॉफिट मार्केट से निकाला, ठीक है। तो अगर मैं दो से तीन दिन का बात करूँ तो अप्रोक्स साढ़े चार से पाँच सौ पॉइंट हमने मार्केट से दो तीन दिन में निकाल चुका है, ठीक है। तो अगर आपको भी प्रीमियम टेलीग्राम में जुड़ना है तो आप जुड़ सकते हो। अब यहाँ मैं कल के लिए बात करता हूँ कि कल मार्केट क्या हो सकता है। उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मुझे वन डे का टाइम फ्रेम पे चलना पड़ेगा। वन डे का टाइम फ्रेम में चल के हमें क्या करना है, मंथली CPR लगाना है। सारा लेवल मेरा चार्ट पे ड्रॉ है, मैं आपको बस समझाने के लिए CPR लगाकर देख रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं सब कुछ को हाइड कर दूँ और आपको क्या देखना है यहाँ पे, कल मार्केट ने एक इनसाइड कैंडल बनाया था, ठीक है। और कहाँ इनसाइड कैंडल बनाया था, CPR के नीचे, सॉरी CPR के बीच में, मंथली CPR के बीच में। मतलब कि अगर मंथली CPR ब्रेक होता है, ठीक है, मंथली CPR ब्रेक होता है तभी आपको ऊपर की तरफ मोमेंटम दिखेगा। लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान क्या देना है कि मिड CPR यहाँ पे है, जो कि लेवल है 39135 का, 39135 के ऊपर मार्केट जाता है, ठीक है। मार्केट थोड़ा बुलिश होगा, ये कैंडल ब्रेक होता है, मार्केट आप एक, आपको एक फास्ट मोमेंटम इधर तक दे सकता है। मतलब कि अगर आप बात करोगे तो ये लेवल अगर ब्रेक होता है इधर कहीं 39,400 के आसपास अगर ब्रेक होता है तो ये लेवल डायरेक्ट आपको दो ढाई सौ point thirty nine thousand six eighty eight के ऊपर तक आपको ट्रेड दे सकता है। अब मैं बात करता हूँ कि वीकली चार्ट पे क्या हो रहा है। हमें क्या करना है, फिर से वीकली चार्ट लगाना है और वीकली चार्ट लगाते हैं हमें वन आवर का टाइम फ्रेम यूज़ करना है। यहाँ पे हमने वन आवर का टाइम फ्रेम लगाया। अब यहाँ पे देखकर आपको ये चीज़ समझना है कि कल ज़ीरो हीरो आप लोग कैसे कर सकते हो। कल का दिन थर्सडे है, ठीक है, ऊपर से ये पूरा वीक, ठीक है, आप देख रहे हो दस तारीख से स्टार्ट हो रहा है और आज के दिन मतलब दस ग्यारह बारह तेरह, ठीक है, पूरे दिन मार्केट एक जोन में रहा है, ठीक है, और वो जोन क्या है, वीकली CPR। और फाइनली मार्केट ने जो क्लोज किया है, क्लोजिंग कहाँ पे दिया है, मार्केट ने फाइनली क्लोजिंग दिया है वीकली CPR के ऊपर। मतलब कि अब आपका व्यू यहाँ पे बुलिश रहेगा कल के लिए वीकली CPR के अकॉर्डिंग, ठीक है। जब वीकली CPR के अकॉर्डिंग आपका व्यू बुलिश होगा तो आपको ट्रेड कहाँ पे करना है, आपको वो चीज़ देखना है। अगर आप देखोगे तो क्या यहाँ पे कोई ट्रेंड लाइन बन रहा, ठीक है, आपको साफ साफ दिखेगा, सब कुछ क्लियर दिखेगा। उससे पहले अगर आप मूविंग एवरेज लगाओगे, मूविंग एवरेज भी देखकर आपको समझ में आ रहा है कि 20 मूविंग एवरेज, 50 मूविंग एवरेज दोनों से मार्केट ऊपर आ चुका है, वीकली CPR से मार्केट ऊपर आ चुका है। अगर मार्केट कल फ्लैट ओपन होकर डे हाई ब्रेक करता है, ठीक है, या तो अगर फ्लैट ओपन होकर फिर से CPR को टेस्ट करता है जो कि लेवल है 39047, तो मार्केट वहाँ से निकलने के बाद कहाँ तक जा सकता है, 39608, जो कि अपना प्रीवियस वीक हाई है। ठीक है, प्रीवियस वीक हाई ब्रेक होते ही मार्केट क्या करेगा, और ऊपर जाने की कोशिश करेगा। और अगर 200 मूविंग एवरेज यहाँ पे आपको फ्लैट दिख रहा, ठीक है, अगर 200 मूविंग एवरेज यहाँ से डाउन आता है और 20 मूविंग एवरेज यहाँ से ऊपर जाता है, तब 39697 के ऊपर, मतलब 39,700 के ऊपर भी मार्केट यहाँ से निकल सकता है। अब जो मैं ट्रेंड लाइन की बात कर रहा हूँ, क्या इधर कोई ट्रेंड लाइन बन रहा? सबसे पहले मैं आपको इधर देख लेता हूँ कि क्या हमारे ड्राइंग में कोई ट्रेंड लाइन है। तो देखिए यहाँ जो ट्रेंड लाइन अपना बना हुआ था, सेम ट्रेंड लाइन इधर है, तो इसे मैं पहले हटा देता हूँ। ठीक है, जो आज का सपोर्ट रेसिस्टेंस था उसे मैं हटा दिया ताकि चार्ट हमारा थोड़ा क्लियर रहे। ये ट्रेंड लाइन जहां मार्केट पहले भी सपोर्ट रेसिस्टेंस का काम किया है, ये देखो, ठीक है, ये ट्रेंड लाइन हुआ। मार्केट क्या किया, यहाँ पे सपोर्ट लिया आज के दिन और मार्केट इससे ऊपर गया, मतलब कि ट्रेंड लाइन ब्रेक हो चुका है। तो ये ट्रेंड लाइन का भी हमें अब काम नहीं है। ठीक है, हमने ट्रेंड लाइन भी हटा दिया। अब मार्केट कहाँ पे फंस रहा है, मार्केट फंस रहा है 39128 के पास। ठीक है, वहां से निकलता है तो मंथली पाइवट, मंथली पाइवट मतलब क्या होता है, मंथली CPR का जो मिडिल CPR होता है ना, वो लाइन, वो लाइन निकलेगा। और R1 और मंथली TC आप देख रहे हो सेम पोजीशन पे है। ठीक है, R1 और मंथली TC सेम पोजीशन पे है, लेकिन ये R1 जो है, ये R1 जो है वो रेसिस्टेंस हमारा है। ठीक है, और मंथली TC मतलब क्या है, मंथली CPR का टॉप CPR, मतलब मंथली CPR अगर ब्रेक होता है तो मार्केट तो बुलिश मूव में आएगा, क्योंकि पूरा मंथ बुलिश मूव में फिर रहेगा। वीकली CPR से ऊपर मार्केट आ, आ जाएगा। ठीक है, और साथ में ही क्या होगा, डेली CPR के मार्केट ऊपर आएगा। और कैसे आएगा चलिए वो देखते हैं। अब हमें क्या करना है, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे चलना है। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे जाने के बाद हमें टुमारो CPR यहाँ पे लगा लेना है। मैंने पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लगा लिया है। अब यहाँ पे हमें टुमारो CPR लगाना है। ठीक है, हमने लगा लिया यहाँ पे।
अब यहाँ पे आप लोग ध्यान देना, यहीं पे सारा ट्रिक्स है, सारा स्ट्रेटजी जो भी आप बोल लो सब कुछ यहीं पे है कि हमें कल के दिन ट्रेड कैसे करना होगा। सबसे पहला कंडीशन फ्लैट ओपन होने का। अगर मार्केट कल के दिन फ्लैट ओपन होता है और मार्केट कहीं इसी जोन में ओपन होता है जहां पे क्लोजिंग दिया है, ठीक है। अब यहाँ पे दो कंडीशन हो सकता है, या तो फ्लैट ओपन हो, होकर मार्केट ऊपर जाता है या फिर नीचे आता है। अगर मार्केट ऊपर जाता है मतलब कि मार्केट अगर प्रीवियस डे हाई को ब्रेक करता है तो पहला टारगेट आपका क्या होना चाहिए, पहला टारगेट आपका होना चाहिए 39286, ठीक है, जो कि मंथली पाइवट है, ठीक है। वो ब्रेक हो जाता है अगर, उसके बाद आपका target monthly CPR monthly TC होना चाहिए जो कि है 39602, ठीक है। दोनों लेवल में आपको बता दिया, आर वन आर टू दोनों आपके सामने है, ठीक है। आप चार्ट अपना खुद से ड्रॉ कर सकते हो, सेम सिमिलर चार्ट अपना आप सिस्टम पे लगा सकते हो कल को ट्रेडिंग करने के लिए। अब यहाँ मैं दूसरा केस पे बात करता हूँ कि अगर फ्लैट ओपन होकर मार्केट नीचे जाता है तो इसके सामने क्या आएगा, आप यहाँ पे ध्यान देना, 200 मूविंग एवरेज को 20 मूविंग एवरेज क्रॉस कर चुका है। कल अगर 50 मूविंग एवरेज भी क्रॉस करेगा तो स्ट्रॉन्ग या अप ट्रेंड बनेगा, मार्केट यहाँ से नीचे रिटेस्ट करने आएगा, आपको CPR पे ही यहाँ पे बाई मिलेगा, ठीक है। ये पॉइंट आप लोग एकदम याद रखना, CPR पे बाई मिलेगा। यहाँ पे जैसे ही कोई बुलिश कैंडल बनेगा यहाँ पे आपका बाई होना चाहिए, यहाँ पे आपका एसएल होना चाहिए। छोटा सा एसएल और एन पैटर्न बनाकर मार्केट ऊपर जा सकता है। कल के दिन थर्सडे और मार्केट आज के दिन एक वे में मतलब थोड़ा साइड वे मार्केट दिया है तो कल के दिन आपको मोमेंटम मिल सकता है। अब मैं बात करता हूँ गैप अप का कि अगर मार्केट थोड़ा गैप अप ओपन हो जाता है मंथली पाइवट के पास, ठीक है, मंथली पाइवट के ऊपर ओपन होता है और फिर से कैंडल अगर इससे नीचे क्लोज कर देता है तो फिर से यहाँ पे मार्केट क्या करना है, इसके नीचे आपको सेल करना है, टारगेट इस गैप तक, क्लियर है। अब अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है, मार्केट गैप डाउन होगा, मार्केट फिर से वोलाटाइल होगा, ठीक है, गैप डाउन होगा, ये ट्रेंड लाइन जो बना हुआ था मार्केट का, ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होगा, फिर मार्केट ऊपर जाएगा, ये फिर क्या आ जाएगा, राइज ऑन सेल, ठीक है। और अगर वीकली बीसी मतलब वीकली जो बिलो CPR है अगर वो ब्रेक होगा फिर से मार्केट डाउन ट्रेंड में आ जाएगा। ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है। तो तीनों केस मैं बता दिया। अब मैं चलता हूँ Nifty के ऊपर और Nifty का भी मैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे बता देता हूँ कि कल क्या हो सकता है। हमें क्या करना है, सिंपल से यहाँ टुमारो CPR लगा लेना है। टुमारो CPR लगाने के बाद ये लेवल हमारा काम हो गया। नीचे का लेवल अगर आप देखोगे तो ये आप थोड़ा एक्सटेंड कर सकते हो कल के लिए भी, ठीक है।
अब आपको क्या देखना है, आपको ये चीज़ देखना है कि अगर मार्केट कल फ्लैट ओपन होता है और नीचे जाता है तो नीचे इसको क्या मिलेगा, नीचे इसको मिलेगा 200 moving, sorry 20 moving average, 50 moving average, साथ में ट्रेंड लाइन। मतलब नीचे इसको एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पे मिलेगा जो कि मार्केट को यहाँ से फिर से रिट्रेस करके ऊपर भेज सकता है। अगर फ्लैट ऊपर ओपन होकर मार्केट डे हाई को ब्रेक करता है, प्रीवियस डे हाई को ब्रेक करता है, मार्केट कहाँ पे पहुँचेगा, बिलो मंथली, ठीक है, मतलब कि मंथली CPR का बिलो पाइवोट होता है, वहाँ पे मार्केट पहुँचेगा। और यहाँ से आपको फिर से एक रिजेक्शन दिख सकता है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखना। और अगर मार्केट 17257 अगर क्रॉस करता है तभी आपको एक अच्छा खासा ऊपर का अप ट्रेंड दिख सकता है। रीज़न क्या है, वो क्या है, वीकली CPR, ठीक है, वीकली CPR का टॉप CPR। अब मैं बात करता हूँ गैप डाउन का। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है और इधर फिर से आ जाता है ट्रेंड लाइन के नीचे, फिर से ये क्या करेगा, सेल ऑन राइज रहेगा और फिर से यहाँ से मार्केट नीचे आ सकता है। टारगेट आपका S1 होना चाहिए। आई होप वीडियो क्लियर है आप लोग को। अगर आपको टेलीग्राम में जुड़ना है आप जुड़ सकते हो। चलिए मिलते हैं कल। Thank you.